अभी आपने जो वीडियो देखा उसको देखकर हर कोई चोग जाहे ऐसा रहस्यमाई खतरनाक जीव जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते होंगे इस जानवर का नाम है बीजू अंग्रेजी में इसे हनी बेजर के नाम से जानते हैं ये इतना रहस्यमाई जानवर है जो समसान में रहता है इसका बोजन क्या है आपको पता है इसका बोजन है मुर्दो का मास हाँ आप सही सुन रहे हैं सम्सान में रहकर गड़े हुए मूर्दों को यह खा जाता है अब आप एक बार इस वीडियो को देखिए बड़ा डरावना सा जानवर हैं पर बहुत ही मज़ेदार हैं अब आपने देख ही लिया कि यह मिट्टी को खोद खोद के अंदर गुस के गड़े वे मूर्दों को खा जाता है जू कि यह मासाहरी जानवर हैं और एकदम लड़ा को सोबाव रखता है इसकी बहुत ही मोटी चमड़ी है इसके भारी बरकम मोटे नाखून और नुकिले दांच से ये एक बार तो सेर पर भी हमलाग कर सकता है निकालता हैं भूतों जैसी आवाज अकसर हम रात में समसान के पास से होकर गुजरते हैं तो कई लोग कहते हैं ना कि उन्होंने भूतों की आवाज सुनी वो उन्हें बुला रहा था पर असल में वो भूत भूत नहीं होता वो बीजू होता है जो मुर्दों को खाकर चिलाने लगता है और जब हम समसान में जाकर देखते हैं तब तक वो कहीं जमीन में गुज जाता है पर ये अनुबव तो डरावना ही होगा कि हम रात में कहीं जा रहे हैं और हमें ऐसी आवाज सुनाई दे ऐसा जानवर भारत में बड़ी संख्या में पाया जाता है भारत के अलावा अफरिका में भी ये जानवर मिल जाएगा इसकी डरावनी सकल और लंबे नाकून से हर कोई एक बार तो इससे डर ही जाए ये इतनी रफतार से मिट्टी खोता है जैसे कोई जैसी भी चल रही हो अब अगली बार कोई जंगल से आप निकलो और डरावनी आवाज सुनो तो भागना मत वो बीजू है जो ये डरावनी आवाजे निकाल रहा है ये जीव मात्र समसान या कबरिस्तान में ही मिलेगा इतनी बयंकर चीक से ये चीकता है कि मानो कोई भूत आप सायद नहीं जानते होंगे कि इस जानवर को गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकोर्ड ने दुनिया का सबसे निर्भीक और निडर जानवर का खिताब दिया है इससे पहले तो हम जानते थे कि सबसे निडर सेर है पर सेर कहीं भी किसी पे भी हमला कर देता है पर हनी बेजर बहुत ही बुद्धिमानी से हमला करता है हनी बेजर की कई सारी परजातिया है भारत में पाई जाने वाली हनी बेजर की परजाती दूसरे देशों जैसे अफरीका की हनी बेजर की परजाती से पूरी तरह से अलग है पर परजाती के विप्रितिन सब के गुण एक समान है तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के लिए अब जल्दी से लाइक बटन दबादो यार चलिए फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद